हेलो साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube channel Narendra kumar lectures के इस नए वीडियो में। दोस्तों आज हम लोग देखेंगे कक्षा 10 विज्ञान, जो कि चैप्टर का नाम है विद्युत धारा, ठीक है ना। physics देखने वाले हैं और पाठ जो है वो है विद्युत धारा, ठीक है। बाकी सारी चीजें आप जानते हैं, केवल इसमें ऑब्जेक्टिव बताया जाएगा, केवल ऑब्जेक्टिव होगा, ठीक है। ऑब्जेक्टिव होगा जिसमें आपको आपका जो बोर्ड है, बोर्ड 20 नंबर का आपसे पूछेगा, क्या 20 नंबर का आपसे पूछा जाएगा ऑब्जेक्टिव, उसी को रिकवर किया जाएगा, उसी की तैयारी यहाँ कराई जा रही है। 20 नंबर जो आपका ऑब्जेक्टिव आएगा। आप लोग वीडियो क्वालिटी और फिर उसके बाद आवाज़ बता दीजिए, क्योंकि किसी भी वीडियो में यही दो चीज़ महत्वपूर्ण होते हैं। तो आप लोग जल्दी से बता दीजिए आवाज़ और वीडियो क्वालिटी जल्दी से बता दीजिए, फिर उसके बाद तुरंत स्टार्ट किया जाए। आवाज़ बता दीजिए और वीडियो क्वालिटी बता दीजिए, जल्दी से बताइए, तुरंत बताइए। आप सब लोग जल्दी जल्दी आ जाइए, जहां कहीं भी हैं सभी लोग आ जाइए। वीडियो क्वालिटी बताइए। <clears throat> तबीयत खराब है लेकिन फिर भी पढ़ाया जाएगा। <clears throat> जल्दी जल्दी आ जाइए, 7:32 हो गया है, 7:30 बजे स्टार्ट होता है, 2 मिनट आप लोग लेट हैं। फिलहाल हम भी हो सकते हैं कि हम भी लेट हों। बताइए जल्दी से आ जाइए, कहाँ हो? शेयर करो सबसे पहले। अच्छा मुझे लग रहा है कि आज सब लोग मैच देख रहे हैं, सेमीफाइनल आ रहा है ना, इसलिए सब लोग मैच में भिड़े हैं। मैच देख रहे हो? पढ़ लो, मैच देख लेना, हाईलाइट देख लेना बाद में, अभी पढ़ लो, ठीक है। चलिए ठीक है, आइए स्टार्ट करते हैं। आपका सबसे पहला क्वेश्चन, आपका सबसे पहला क्वेश्चन जो है, आपका सबसे पहला क्वेश्चन यानी कि आज का 26 नंबर क्वेश्चन, प्रिया ठाकुर आ चुकी हैं। सबसे पहला क्वेश्चन यानी 26 नंबर क्वेश्चन ये है कि वोल्ट कहलाता है, यानी एक वोल्ट कहलाता है, एक वोल्ट क्या कहलाता है, आपको इसका जवाब देना है कि एक वोल्ट क्या कहलाता है, ठीक है। जल्दी से बताइए आप लोग कि एक वोल्ट क्या कहलाता है। जूल प्रति सेकंड होता है कि जूल प्रति कूलाम होता है कि जूल प्रति एम्पियर होता है कि इनमें से कोई नहीं होता है। इसका आंसर आप लोग जल्दी से दीजिए, मात्र 30 सेकंड आपके पास है। जल्दी जल्दी आंसर दीजिएगा, सब लोग आ जाइए, कहाँ चले गए हो, जल्दी से आओ। <clears throat> जितने लोग भी हैं जल्दी से आ जाएं, शेयर कर दें सबके पास, जो वीडियो का लिंक है सबके पास शेयर कर दी जाए।
जल्दी से शेयर करिए और सब लोग आइए, जल्दी से पढ़िए। और फिर उसके बाद 26 का सी बता रही हैं प्रिया ठाकुर, 26 का सी बता रही हैं, ठीक है ना। तो आप लोग जल्दी जल्दी आ जाइए और बताइए, जल्दी जल्दी आइए और बताइए कौन सा सही है। सभी लोग आ जाओ, 26 चल रहा है, 26। आइए, आ जाइए, आ जाइए। सब लोग कौन से दुनिया में चले गए हैं, किस दुनिया में हो? आकांक्षा भी आ गई हैं, बहुत सही। सभी लोग आ जाओ, वीडियो क्वालिटी बता दो और फिर उसके बाद आवाज बता दो। वीडियो क्वालिटी और आवाज बता दीजिए, फिर उसके बाद तुरंत स्टार्ट किया जाए, तुरंत बिना देरी किए हुए, ठीक है। हाँ, आकांक्षा 26 का बी बता रही हैं, बहुत सही। आकांक्षा का सही है क्योंकि 26 का बी होगा। जूल प्रति कूलाम को हम क्या कहते हैं, एक वोल्ट कहते हैं, ठीक है ना। यहाँ आपका डब्लू हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ डब्लू बाई क्यू हो जाएगा और यहाँ आपका हो जाएगा बी, यानी विभव चाहे विभवांतर, किया गया कार्य और बटा लाया जाने वाला आवेश, ठीक है। आवेश को कूलाम कहते हैं और इसको हम क्या कहते हैं, जूल कहते हैं। तो जूल प्रति कूलाम को अगर किया गया कार्य, फिर से सुनो, किया गया कार्य जो है ये एक जूल हो, कितना हो, एक जूल, और लाया <clears throat> जो आपका जूल हो गया और फिर कूलाम हो गया, लाया गया जो आवेश है एक कूलाम हो, ठीक। तो जूल प्रति कूलाम को हम क्या कहते हैं, एक वोल्ट कहते हैं। बहुत सही, आकांक्षा का सही है। <clears throat> खांसी आ रहा है ना। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, सबको आंसर देना। कह रहा है कि किलोवाट घंटा का मात्रक, यानी किलोवाट घंटा का मात्रक क्या है, धारा का, किलोवाट घंटा किसका मात्रक है, धारा का है, समय का है, विद्युत ऊर्जा का है, विद्युत शक्ति का है, किसका है। मात्र 30 सेकंड आपके पास है, सब लोग जल्दी से आंसर करिए, मात्र 30 सेकंड है, ठीक है, मात्र 30 सेकंड आप लोगों के पास है, जल्दी से आंसर करिए। 30 सेकंड में 15 सेकंड आपका बीत भी चुका है। नंदनी आ गई हैं, कह रही हैं good evening sir, good evening, good evening. आ जाइए सब लोग, जल्दी से आइए और तैयारी करिए अपना। मात्र आपके पास कितना बचा हुआ है, मात्र अब एक भी सेकंड नहीं बचा है, आपका समय समाप्त हुआ है। किलोवाट घंटा किसका मात्रक आपको बताया गया है? धारा का बताया गया है कि समय का बताया गया है कि विद्युत ऊर्जा का बताया गया है कि विद्युत शक्ति का बताया गया है? किसका बताया गया है? आप किसका जानते हैं? किलोवाट घंटा किसका होता है? जल्दी से बताइए आप लोग, जल्दी से बताइए किसका होता है, जल्दी जल्दी बताइए, इतने लोग देख रहे हो, जल्दी जल्दी बताओ कौन सा सही है। तो समय समाप्ति ही हो गया है, मैं ही बता देता हूँ कि सी, ऑप्शन सी इसका क्या है, सही है, विद्युत ऊर्जा का। ठीक, आपको यही बताया गया है विद्युत ऊर्जा का क्या है, मात्रक है। चलिए बहुत अच्छी बात है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हो सकता है कि आप ना जानते हो, फिर भी हम बता देंगे आपको। विद्युत हीटर की कुंडली में किसका प्रयोग किया जाता है? बहुत सही, आप इसको जानते हैं। विद्युत हीटर, जो आपने हीटर देखा है इस तरह से बना होता है, ऐसे हीटर में जो तार होता है वो तार किसका बना होता है? नाइक्रोम का होता है, टंगस्टन का होता है, तांबा का होता है, जस्ता का होता है। मात्र तीस सेकंड आपके पास है, जल्दी से बताइए। संध्या साहनी आ गई हैं, कह रहे हैं गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, आ जाओ जल्दी से, पढ़ो सब लोग, जल्दी जल्दी पढ़िए और जल्दी जल्दी तैयारी करिए। और आपका बोर्ड का पेपर आने वाला है, जितना जल्दी जल्दी आप पढ़ेंगे आप चैप्टर उतना जल्दी कवर कर पाएंगे, उतना जल्दी ख़त्म कर पाएंगे। नहीं तो लास्ट में आप सोचेंगे क्या पढ़ा जाए, क्या किया जाए, क्या सोचा जाए, कौन सा किताब पलटें, यही नहीं समझ पाओगे। छह का छह किताब रखा रहेगा, आप समझ ही नहीं पाएंगे कौन सा पढ़ना है कौन सा नहीं पढ़ना है। इसलिए जल्दी से तैयारी कर लो, बाकी बाद में तो सब पढ़ना है। तो आप बताइए विद्युत हीटर की जो कुंडली होती है, यानी विद्युत हीटर का जो तार होता है ये वाला इस तरह से ऐसे ऐसे, वो किसका बना होता है? इसका आंसर करिए आप लोग, जल्दी से आंसर करिए आप लोग। आकांक्षा अट्ठाईस का ए बता रही हैं, ठीक है। और जो लोग भी हैं जल्दी जल्दी आंसर करिए, <clears throat> जल्दी जल्दी आंसर करिए आप लोग। नंदनी अट्ठाईस का ये कह रही हैं, और कौन है? और जो लोग भी हैं जल्दी जल्दी आंसर करें। <clears throat> वैसे तबीयत खराब है, ठीक है। आपका आंसर होगा अट्ठाईस का ये बिल्कुल सही है, नाइक्रोम। किसका बना होता है तार? नाइक्रोम का। प्रिया ठाकुर भी ए कह रही हैं, बहुत सही। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। उनतीस नंबर, संध्या बी कह रही हैं, संध्या गलत है। चलिए उनतीस पे आ जाइए, कह रहे विद्युत चुंबक बनाए जाते हैं, यानी जो विद्युत चुंबक होता है, करंट वाला चुंबक, वो कैसे बनता है? इस्पात से बनता है, चांदी से बनता है, पीतल से बनता है, नरम लोहे का होता है। यानी किससे बनेगा? उनतीस का आंसर आप लोग करिए, उनतीस का आंसर करिए, कैसे बनेगा, मात्र तीस सेकेंड।
जल्दी बताइए आप लोग, सब लोग आ जाओ, जल्दी बताइए। 28 का बी, चलिए 28 का बी हम पूछ रहे हैं। 29 का चुंबक बनाए जाते हैं, चुंबक किसका बनता है? इसमें से आपको दिया गया है ऑप्शन इस्पात, चांदी, पीतल, नरम लोहा, किससे आप बनाएंगे? ठीक है, तो जल्दी जल्दी बताइए किससे आप बनाएंगे। ठीक है, नहीं जानते, चलिए मैं बता देता हूँ। इस्पात से नहीं, आप चांदी से भी नहीं बना पाएंगे और आप पीतल से भी नहीं बना पाएंगे, नर्म लोहे से बनता है। जो आप मोटर खोलते हैं, जब मोटर आप खोलेंगे जो पानी वानी दे रहा है, या फिर आप अपने पंखे का जो मोट जब खोलेंगे तो उसमें पतला पतला ऐसे क्रोड लगा होता है, पतली पतली पत्तियां लगी होती हैं, उन्हीं के ऊपर तांबे का तार लपेटा जाता है, तो वो चुंबक की भांति कार्य करता है, यानी कि नर्म लोहे से आप बनाते हैं। किससे बनाते हैं? वो एक नरम लोहा होता है, आप उसको किसी भी तरह से मोड़ ओड़ सकते हैं। ठीक है, तो बहुत सही, जिन लोगों ने डी आंसर किया है बहुत सही है, डी वाले एकदम सही हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तीस नंबर क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है? कह रहा है कि विद्युत धारा उत्पन्न करने वाली युक्ति है, यानी आप करंट कैसे उपयोग कर सकते हैं, मतलब कैसे बना सकते हैं, करंट आप किस तरह से बनाएंगे, किस चीज से बनाते हैं, ये चीज आपको पूछी जा रही है कि जनित्र से आप बनाएंगे, कि मोटर से बनाएंगे, कि एमीटर से बनाएंगे, कि गैल्वेनोमीटर से बनाएंगे, ये बताइए, आप इसका आंसर करिए। संध्या उनतीस का ए कह रही हैं, तो डी सही है। चलिए आगे बताइए। तीस का ए कह रही हैं आकांक्षा साहू, बहुत सही। चलिए जल्दी जल्दी बताइए आप लोग, जल्दी जल्दी बताइए, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी बताइए। ठीक है, फटाफट बताइए, फटाफट बताइए। आपके पास मात्र छः सेकंड का समय है, अब तो चार बचा, तीन बचा, दो, अब एक समाप्त हो गया। आपका समय क्या हुआ? समाप्त हुआ। ठीक है, नंदनी ए कह रही हैं, नंदनी ए कह रही हैं। चलिए बहुत सही, जिन लोगों ने आंसर किया है ए, ए बिल्कुल सही है, क्योंकि आप जनित्र से ही करंट बनाते हैं, जनरेटर से ही बनाते हैं। किससे? जनरेटर। जो आप जनरेटर पढ़ते हैं, जनरेटर इंग्लिश शब्द है और उसी का हिंदी शब्द जो है वो जनित्र है। तो जनित्र किसका हिंदी है, जनरेटर का क्या है? हिंदी है। बात समझे, जनरेटर का हिंदी है। तो मोटर से भी नहीं बनता, इससे भी नहीं, इससे भी नहीं, ये सब बताते हैं, मापते हैं। मोटर से तो आप क्या पा लेते हैं, पानी वानी निकाल लेते हैं, पंखा वंखा चला लेते हैं।
तो जनित्र से आप क्या करेंगे? करंट बनाएँगे, एक चीज याद रखिएगा, ठीक है। बहुत सही, आगे बढ़ते हैं आगे। बहुत सही, करोड़ों बार पूछा गया क्वेश्चन आपके पास आ चुका है, करोड़ों बार पूछा गया क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। एक एचपी यानी आपको हार्स पावर यानी अश्व शक्ति किसके बराबर होता है, आपसे पूछा गया था, बताया भी गया था। 746 वाट के बराबर होगा, 736, 767 और 756, इनमें से कौन सा सही है? मात्र 30 सेकंड आपके पास है, जल्दी से आंसर करिए। आपके स्क्रीन पर सेकंड चलना स्टार्ट कर दिया है, जल्दी जल्दी बताइए। आप लोग बुला के नहीं लाए हैं किसी को और आपने वीडियो भी किसी के पास नहीं शेयर किया है, ये सबसे गलत बात है। आपने वीडियो को लाइक भी नहीं किया है। 31 का ए कह रही हैं संध्या, ठीक है, संध्या साहनी 31 का ए कह रही हैं। चलिए बहुत सही, आगे बताइए। आगे जो है 31 का आकांक्षा भी बता रही हैं ए, नंदनी भी बता रही हैं ए, और जो लोग भी हैं सभी लोग जल्दी जल्दी बताइए कि क्या सही है इसमें, ठीक है, क्या सही है जल्दी से बताइए आप लोग। तो आपका समय हुआ समाप्त। फिलहाल आपको बताया गया था कि एक अश्व शक्ति बराबर यानी कि 746 वाट होता है। कितना होता है? 746 वाट। जिन लोगों ने ऑप्शन ए चूज किया था बहुत सही, और ये आपका बोर्ड में आएगा भी, 100% आएगा, याद रखिएगा, छमाही में भी आ सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्री बोर्ड में भी आएगा, सभी जगह आएगा। निम्न में से कौन सा संबंध सत्य है, यानी ये फार्मूला दिया गया है चार, ठीक, इन चारों फार्मूला में से एक ही सही होगा। ठीक से दिखाई नहीं दे रहा है नंदनी, वीडियो क्वालिटी आप बढ़ा लीजिए ना, वहाँ स्क्रीन पे जाइए, वहाँ सेटिंग पे जाइए, वहाँ वीडियो क्वालिटी आप बढ़ाइए, साफ दिखेगा। देखो मैं भी फोन में ही देख रहा हूँ, देखिए मैं कैसे देख रहा हूँ, ये है हमारा फोन, एक फोन है हमारे पास, देख रहे हैं, देखो इसमें साफ दिखाई दे रहा है एकदम, ठीक है ना। देखिए आप लोगों का कमेंट इसमें आ रहा है, तो मैं भी देख ही रहा हूँ, साफ दिख रहा है फिलहाल। तो ये चारों में से कौन सा सवाल, कौन सा फार्मूला सही है? बी बराबर एक बटा आर, कि बी बराबर आर बटा एक, कि बी बराबर आई आर, कि बी बराबर आई आर स्क्वायर, इसमें से कौन सा सही है? आपके पास चार विकल्प है, चारों में से एक सही है, जल्दी से आप बताइए। और तीन गलत है इसमें, बत्तीस में तीन गलत है, एक सही है, और कौन सा सही है ये आपको बताना है, ये आपको बताना है, जल्दी से आप लोग बताइए, ठीक है, जल्दी जल्दी आंसर करिए कौन सा सही है। नंदनी, आ, आगे बताओ, आकांक्षा ने सी बोला है, और कौन है? और जो लोग भी हैं जल्दी जल्दी आंसर करें।
आप लोग आंसर नहीं कर रहे हैं, ये बहुत गलत बात है, ठीक है। इतना गलत काम करते हो तुम लोग, आंसर नहीं करते हो, पर क्यों नहीं करते हो? करना चाहिए। गलत हो गया तो क्या हुआ, शर्मा गए, शर्म आ गया। तो अगर गुड़िया साहनी आ गई हैं भटकते हुए, चलिए ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर सी सही है। प्रिया ठाकुर सी कह रही है, बहुत सही। आकांक्षा ने सी बोला है और प्रिया ठाकुर ने, तो सी वाले बिल्कुल सही हैं। बाकी जितने भी फार्मूले हैं आपका सभी फार्मूला क्या है, गलत है, केवल सी वाला सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये तो बहुत लंबा क्वेश्चन है, चलिए फिलहाल मैं इसको छोटा कर लेता हूँ। फिलहाल अब पढ़ रहे हैं। कह रहा है कि निम्न में से कौन सा पद विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित करता है। यानी ये फार्मूला दिया गया है, पहला है आई स्क्वायर आर, दूसरा है I R square, तीसरा है बी स्क्वायर आई, चौथा है बी आई स्क्वायर। ठीक है, इनमें से कौन सा सही है? ये देखिए, इनमें से चारों में से कौन सा सही है, आप लोग आंसर करिए फटाक से। तैंतीस नंबर का, तैंतीस का कौन सा सही है? प्रिया ठाकुर, अतुल भी आ गए हैं। तैंतीस का बताइए आप सभी लोग, तैंतीस का बताओ अल्लाह, तैंतीस का बताइए आप लोग, जितने भी शेर और शेरनियां हैं सब तैंतीस का आंसर करें। तैंतीस का आंसर करो, जल्दी जल्दी करिए आप लोग। तैंतीस का आंसर कौन सा सही है? आकांक्षा ने आंसर किया है तैंतीस का ए। चलिए और कौन है, और जो लोग भी हैं जल्दी बताइए तैंतीस का कौन सा सही है। अतुल ने आकांक्षा का नकल किया, नंदनी ने भी बोला है ए। और, और जल्दी से बताइए जो लोग भी हैं जल्दी जल्दी बताएं, समय आपका समाप्त हो गया। संध्या साहनी ने भी बोला है ए। और, और बताइए, बहुत सही। जिन लोगों ने ऑप्शन ए बोला है बहुत सही, एकदम सही है। प्रिया ठाकुर ने भी ए बोला है, तो ए वाले बिल्कुल सही हैं कि आई स्क्वायर आर होता है, ठीक है ना। विद्युत शक्ति जो होता है यही होता है, विद्युत शक्ति बराबर क्या हो जाएगा, आई स्क्वायर आर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन मैं इसको बड़ा कर दूं जरा। चलिए चौंतीस नंबर क्वेश्चन में देखिए, स्थिर विद्युत आवेश, स्थिर विद्युत आवेश, ऑप्शन ए है विरामावस्था में रहते हैं। किस में रहते हैं? विरामा अवस्था में रहते हैं। बी है गतिमान अवस्था में रहते हैं। सी है दोनों अवस्था में रहते हैं। डी है किसी भी अवस्था में नहीं रहते हैं। तो ये आंसर आप जल्दी से करिए फटाक से, जल्दी जल्दी करिए कौन सा सही है। आप चौंतीस पे आ चुके हैं। लड़के एक भी नहीं आए हैं, सब मैच देख रहे हैं, सेमीफाइनल आ रहा है, मैं जानता हूँ, ठीक है ना। सेमीफाइनल का मैच है, न्यूजीलैंड खेल रही है, तो सब लोग मैच देख रहे हैं। लड़के जितने भी हैं सब मैच देख रहे हैं।
बाकी लड़कियाँ आई हैं, चलिए ठीक है, देखने दीजिए। बाकी चौंतीस का आंसर करिए आप लोग फटाक से कि स्थिर विद्युत में जो होता है आवेश कैसा रहता है, आवेश कैसा रहता है। चौंतीस का ए आकांक्षा ने आंसर किया है, नंदनी ने ए किया है, और, और जो लोग भी हैं आंसर करें तो ए वाले बिल्कुल सही हैं, यहाँ समय नहीं लिया जाएगा। संध्या साहनी ने ये बोला है, बहुत सही, ए आपका बिल्कुल सही है, ए आपका एकदम सही है। जिन लोगों ने ए आंसर किया है बहुत सही। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, पैंतीस नंबर कह रहा है कि धारा में आवेश रहते हैं, यानी जब करंट बह रहा हो तो धारा में क्या होता है, विरामावस्था में रहते हैं, गतिमान अवस्था में रहते हैं, किसी भी अवस्था में रह सकते हैं, इनमें से कोई नहीं। यानी जब करंट बह रहा हो, करंट जब ऐसे जा रहा हो, तब आवेश कैसे रहते हैं, ठीक है, तब कैसे रहते हैं आप बताइए, विराम में रहेंगे कि गति में रहेंगे। पैंतीस का आंसर करिए प्रिया ठाकुर, पैंतीस का आंसर करिए, पैंतीस का आंसर करिए, जल्दी जल्दी आंसर करिए। समय आपको दे दिया गया है जिसमें से दो चार सेकंड बीत भी गया होगा, तो आप लोग फटाफट आंसर करिए। नंदनी ने पैंतीस का बी किया है कि गति की अवस्था में रहते हैं, गति की अवस्था में रहते हैं। और बताइए, और जल्दी से बताइए आप लोग, फटाक से बताइए, ज़्यादा देर मत करिए क्योंकि समय जो है बहुत ही कम है। हम्म, समय कम है। गुड़िया साहनी पैंतीस का बी कह रही हैं, नंदनी भी बी कह रही हैं, और जो लोग भी हैं आंसर करें तुरंत। इतने लोग देख रहे हो, कमेंट कर ही नहीं रहे हो। चलो ठीक है, पैंतीस का केवल देखते हो। पैंतीस का बी सही है कि जब धारा बहेगा तो आवेश गति में रहेंगे। संध्या साहनी का भी बी ही है। चलिए बहुत अच्छा, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। सैंतीस, छत्तीस नंबर, छत्तीस का आंसर करिए आप लोग। छत्तीस क्या कह रहा है कि ऊर्जा का एसआई मात्रक होता है। ऊर्जा का एसआई मात्रक क्या होता है? कैलोरी होगा, जूल होगा, ताप होगा, इनमें से कोई नहीं। कैलोरी, जूल, ताप, इनमें से कोई नहीं। कौन सा होगा? आप जल्दी से आंसर करिए फटाक से, फटाक से आंसर करिए। अनुष्का सॉरी आकांक्षा छत्तीस का बी कह रही हैं, आकांक्षा कह रही हैं छत्तीस का बी, ठीक है। और जो लोग भी हैं आंसर करें, मात्र आपके पास पंद्रह सेकंड बचा हुआ है। गुड़िया साहनी ने बी बोला है और फिर नंदनी ने भी बी बोला है। और कौन है, और कौन है, जल्दी जल्दी आंसर करें, जल्दी जल्दी आंसर करिए आप लोग। और संध्या साहनी ने भी बोला है। और जितने लोग भी हैं जल्दी जल्दी कमेंट कर दें, जल्दी जल्दी कमेंट करिए।
बहुत सही। जिन लोगों ने ऑप्शन ऊर्जा, ऊर्जा जो होता है उसका जो मात्रक होगा जूल होगा। ऊर्जा का मात्रक क्या होता है? जूल होता है। ऑप्शन बी जिन लोगों ने बताया था एकदम सही है, उनका ऑप्शन बिल्कुल सही है। सैंतीस पे आ जाइए। सैंतीस क्या कह रहा है, सैंतीस क्या कह रहा है, इसको देखते हैं। प्रिया ठाकुर भी कह रही है, बहुत सही। एक किलोवाट घंटा का व्यवहारिक, व्यापारिक, व्यवहारिक मात्रक है, ठीक है ना। एक किलोवाट घंटा का व्यवहारिक मात्रक क्या है, क्या कहते हैं आप लोग अपने यहाँ क्या कहते हैं? यूनिट कहते हैं कि वाट कहते हैं कि वाट घंटा कहते हैं कि जूल घंटा कहते हैं, क्या कहते हैं जल्दी से बताइए। आप अपने घर में क्या कहते हैं उसको, जल्दी से आंसर करिएगा आप लोग, बहुत जल्दी जल्दी आंसर करिए। आप लोग बहुत देर में आंसर कर रहे हैं, लगता है सर्च करने लगते हैं। करते हो ना सर्च, मोबाइल में टाइप करके सर्च करते हो, फिर उसके बाद यहाँ कमेंट करते हो, सही है, करते हो तुम लोग। सैंतीस का ए कह रही हैं आकांक्षा, सैंतीस का ए कह रही हैं आकांक्षा, जल्दी से बताइए। गुड़िया सी कह रही हैं, संध्या ए कह रही हैं, नंदिनी ए कह रही हैं, और कौन है? समय आपका समाप्त हो गया, हम तुरंत बता देंगे। तो ए वाले बिल्कुल सही हैं, क्योंकि यूनिट ही अपने घर गांव में बोला जाता है, यानी जो व्यवहारिक भाषा है उसे हम यूनिट ही बोलते हैं। क्या बोलते हैं? यूनिट। बहुत सही प्रिया ठाकुर, <coughs> बहुत सही, बहुत सही आंसर। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर अड़तीस कह रहा है कि एक जूल का मान होता है, एक जूल का मान कितना होता है, ये भी आपको बताया गया है, चार दशमलव एक आठ कैलोरी और जीरो दशमलव दो चार कैलोरी और जीरो दशमलव चार दो कैलोरी, आ, इनमें से सभी सत्य हैं। बताइए कौन सा सही है? सब सही है कि सब गलत है कि एक को सही है एक को गलत है? अड़तीस का आंसर करिए आप लोग, अड़तीस का आंसर करिए, अड़तीस का आंसर करो फटाक से, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी अड़तीस का आंसर करिए। आप लोगों से मुझे अड़तीस का आंसर चाहिए। मात्र आपके पास दस सेकंड बचा हुआ है, बाकी सब बीत उत गया है ना, बाकी सब बीत गया है। जल्दी से बताओ, बताओ। अड़तीस का एक लोगों का आंसर नहीं आया, तुम लोग की एक लोग आंसर कर दो, समय समाप्त हो गया।
बताओ, कमेंट तो करो। चलो ना करो। बी नंबर जिन्होंने आंसर किया है लेकिन किसी ने नहीं किया है, बी वाले सही हैं लेकिन किसी ने किया नहीं है। चलो जो मन में सोच रहे थे कि बी सही होगा, ए सही होगा, उनका सही हो गया। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। उनतालीस नंबर कह रहा है शुष्क सेल में ऋण इलेक्ट्रोड, शुष्क सेल में ऋण इलेक्ट्रोड किस धातु का होता है? जो आपको सेल पढ़ाया गया था, दो इलेक्ट्रोड ऐसे पढ़ाए गए थे, तो उसमें जो आपका ऋण वाला था ना, ऋण वाला वो किसका था, किस धातु का था? कार्बन का था कि जस्ता का था कि तांबा का था कि इनमें से कोई नहीं? मात्र आपके पास तीस सेकंड है, जल्दी से आंसर करिए, किसका था? आप लोग बताइए किसका था, बताइए किसका था, जल्दी से आंसर करो। लाइक भी कर देना, शेयर भी कर देना। आप सबको तो स्टेटस लगा देना चाहिए, कभी लगाते ही नहीं हो कि लगा दें, भला हो जाए किसी और का, हमारा नहीं किसी और का, जो देख लेगा उसका भला हो जाएगा, हमारा क्या भला होगा। चलिए, आकांक्षा उनतालीस का बी कह रही हैं फिलहाल अभी तो इस पड़ाव में। तो उनतालीस का बी जिन लोगों ने बताया है जस्ता जडन, ठीक है ना, जस्ता का बना होता है, किसका होता है? जस्ता का होता है, जिंक, ठीक है ना, जेड एन इसका बना होता है। बहुत सही, चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की। बहुत सही, अगला क्वेश्चन इसी का अपोजिट, उसी का उल्टा। शुष्क सेल में धन इलेक्ट्रोड किस धातु का होता है? कॉपर, जस्ता, कार्बन, लोहा। ये बताइए शुष्क सेल में धन वाला किसका होता है? अभी तो ऋण वाला बताया आप, जस्ता का होता है। अब मुझे बताओ कि जो धन वाला होता है वो किसका होता है? धन का मतलब पैसा नहीं, धन का मतलब हो गया प्लस वाला। जल्दी जल्दी बताओ, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी बताओ। उनतालीस का बी, हमें चालीस का आंसर चाहिए। उनतालीस उनतालीस बहुत दूर चला गया। कितना किसका बना होता है धन वाला? दो बताया गया था आपको कि ये इस तरह से इस डब्बे में दो ठी है, एक ठी, तो आपने बता दिया माइनस वाला किसका होता है। अब आप प्लस वाला बता दें। <coughs> प्लस वाला चालीस का सी किसने बोला है? पी, वो आकांक्षा ने, आकांक्षा गुप्ता ने बोला है सी, जो कि सी गलत होना चाहिए। सी सही है कि गलत है? शुष्क सेल में धन इलेक्ट्रोड, सी गलत होना चाहिए। कार्बन का कहाँ होता है?
कार्बन का होता है, कार्बन का नहीं कापर का होता है, ठीक है ना। किसका होगा? कापर का। ए वाला सही होना चाहिए। तो दो ही उसमें आपको पढ़ाया गया, एक कापर का पढ़ाया गया और एक जिंक का पढ़ाया गया। कापर जिंक, जिंक आपने बता ही दिया जस्ता, और ये आपका कापर हो गया। बहुत सही, आगे बढ़ो। ये बताओ, ये फार्मूला है तगड़ा, किसी कुंडली का प्रतिरोध ज्ञात करने का सूत्र। मान लीजिए कोई कुंडली है, जैसे आपने कुंडली अभी इस तरह से पढ़ा था। अच्छा, कुंडली इसको भी कहते हैं, आप लोग अगले चैप्टर में जानेंगे। ऐसे है कोई, ऐसे ये है, ये आपका हो गया एक क्षण हो गया, ठीक है। आपने कोई सरिया ले लिया और उस पे कापर का तार ऐसे लपेट दो और फिर उसके बाद उसमें करंट बहाओ, करंट इसमें ऐसे जाने लगे और यहाँ से निकले, तो ये जो बन के निकला है, ये जो बना है इसे कुंडली कहते हैं। क्या कहते हैं? कुंडली। जैसे अभी आपने हीटर में देखा था ऐसे ऐसे, तो वो भी कुंडली हो जाएगा। तो इसका बताइए, कुंडली में प्रतिरोध ज्ञात करने का फार्मूला पहला, पहला दिया हुआ है आर बराबर, आर बराबर बी गुणे आई, आर बराबर बी गुणे आई, और आर बराबर बी बटा आई, और आर बराबर आई बटा भी, और आर बराबर we minus आई। कौन सा सही है? पानी लाओ तो। <coughs> माना मा, तीस सेकंड है आपके पास, अपनी तीस सेकंड है आपके पास, जल्दी से आंसर करिए आप लोग, जल्दी से बताओ। चालीस का ए, इकतालीस का आंसर करो। आपका जो आंसर है इकतालीस का, इकतालीस का बी आपका सही है, आर बराबर बी बटा आई, बी सही है ना, बी सही है। चलो ये हो गया, बहुत सही। आगे बढ़ते हैं अब बयालीस नंबर क्वेश्चन की ओर। बयालीस नंबर क्या कह रहा है, बिजली के फ्यूज, बिजली के फ्यूज, फ्यूज आपको पढ़ाया गया है, ठीक है ना। तो बिजली के फ्यूज का तार बना होता है, यानी बिजली का जो फ्यूज होता है, जो आपके घरों में फ्यूज लगा है, वो किसका बना होता है? टिन का बना होता है कि तांबे का बना होता है कि तांबे और टिन का दोनों का, कि इनमें से कोई नहीं? जल्दी से आंसर करके बताओ कौन सा सही है, किसका बना होता है। सब लोग चले गए खाना खाने, किसका बना होता है जल्दी से बताइए आप लोग, जल्दी से बताइए।
किसका बना होता है? जल्दी जल्दी आंसर करिए फटाक से कि किसका बना होता है। मात्र आपके पास पाँच सेकंड है और बयालीस का आंसर देना है आपको। बयालीस का कौन सा सही है? आकांक्षा ने बी बोला है, नंदनी ने भी बी बोला, और कौन है? हाँ, अब इनका आंसर बदल गया, ए हो गया आकांक्षा का, संध्या का बी हो गया। बयालीस का बताइए। और आप लोगों का जो भी आपने आंसर किया है सब गलत गलत है। और गुड़िया का बी है, ये सब गलत है। सी सही है, दोनों का होता है, मिक्स मिक्स होता है, मिक्सचर आपको बताया गया था, आप लोग भूल गए हैं, ठीक है ना। सी सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, दोनों का हो सकता है। अगला क्या कह रहा है, ये जो आप देख रहे हैं ये तिरालीस नंबर पे ये एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट लिखा है। क्या लिखा है? एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट लिखा है, ठीक है। एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसके बराबर होता है, यानी एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसके बराबर होता है आपको बताना है। एक दशमलव छह गुणे दस के पावर ऋण उन्नीस जूल लिखा है, ये दस के पावर ऋण उन्नीस लिखा है वो। और दूसरा है एक दशमलव छह गुणे दस के पावर ऋण तीस जूल, और तीसरा है एक दशमलव छह गुणे दस के पावर सत्ताईस जूल, और डी है इनमें से कोई नहीं। आप जल्दी से इसका आंसर बताइए क्या होगा। आपके पास मात्र तीस सेकंड का समय है, इससे ज़्यादा नहीं मिलेगा और इससे ज़्यादा हम देंगे भी नहीं। तुरंत हम आंसर बता देंगे तीस सेकंड में, और उसके पहले जो भी आंसर करेगा उसी का नाम भी लेंगे और किसी का नाम वाम भी नहीं लेंगे, केवल हम अपना आंसर बता देंगे कौन सा सही है। आपको सब पढ़ाया गया है। फिर ये क्या नाम है, आकांक्षा, आकांक्षा साहू ने तिरालीस का ए बोला है, ठीक है, तिरालीस का ए बोला है और किसी ने नहीं बोला है, और आपका समय समाप्त भी हो गया है। इतने लोग देख रहे हो और एक दो का प्रिया ठाकुर का ए आया और नंदनी का बी आया। चलो, लेकिन जिन लोगों ने तिरालीस का ए बोला है उनका सही है, ठीक है, इतना ए सही है, एक दशमलव छह गुणे दस के पावर ऋण उन्नीस। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इसमें देखो ये कह रहा है एक मिली एम्पियर कितना होता है। एक मिली एम्पियर कितना होता है? दस के पावर ऋण तीन एम्पियर, दस के पा देखो दस के पावर ऋण तीन एम्पियर की दस के पावर ऋण दो एम्पियर की दस के पावर ऋण वन एम्पियर की दस के पावर ऋण ग्यारह एम्पियर। कौन सा सही है इन चारों में से आप आंसर बताइए, कौन सा सही है? <clears throat> जल्दी बताओ कौन सा सही है। कौन सी दुनिया में हैं आप?
कौन सा सही है बताओ, बताइए। नींद आ रही है? खाना वाना खा लिए सब लोग कि सोने लगे? बताइए जल्दी से। समय समाप्त हुआ। केवल चौवालीस का आकांक्षा ने ए बोला है और नंदनी ने बोला, प्रिया ठाकुर ने ए बोला है। तो मिली एम्पियर में बहुत सही, दस के पावर ऋण तीन ही होगा। हाँ तो ये पहला वाला ही सही होगा आपका, पहला वाला क्या है, सही है, बहुत सही। आगे चलते हैं पैतालीस नंबर। पैतालीस नंबर क्या कह रहा है, एक माइक्रो एम्पियर, ठीक है, वो माइक्रो का निशान है, संध्या का ए सही है। एक माइक्रो एम्पियर कितना होता है? दस के पावर ऋण पाँच एम्पियर होता है कि दस के पावर ऋण पाँच एम्पियर, कि दस के पावर ऋण चार, कि दस के पावर ऋण तीन एम्पियर, कि दस के पावर ऋण छः एम्पियर। इसका आंसर बताओ, ये भी तो आसान है, सरल है, इसका आंसर बताइए आप लोग। ठंडी पड़ने लगी है, स्वेटर वेटर पहन लिया करो। बताइए आंसर इसका, इसका आंसर बता दीजिए। एक माइक्रो एम्पियर, एक माइक्रो एम्पियर किसके बराबर होता है? दस के पावर ऋण पाँच कि दस के पावर ऋण छः कि दस के पावर ऋण चार कि दस के पावर ऋण तीन? जल्दी से बताइए। आपका समय समाप्त हो गया। पैंतालीस का डी बोला है, नीलेश यादव ने डी बोला है और आकांक्षा ने डी बोला है, नंदनी ने डी बोला है और जो लोग भी हैं आंसर करें। <clears throat> बहुत सही। दस के पावर ऋण छः जिन लोगों ने डी बोला है बिल्कुल सही। संध्या साहनी ने भी डी बोला, तो डी वाले बिल्कुल सही हैं, डी वाले एकदम करेक्ट हैं। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन बहुत बड़ा दिखाई दे रहा है, कह रहा है कि चालक में इलेक्ट्रॉन तभी गमन कर सकता है, यानी मान लो ये चालक है, इसमें इलेक्ट्रॉन तभी जा सकता है जब चालक के अनुदिश, जब चालक के अनुदिश विद्युत दाब में कोई अंतर नहीं होता। विद्युत दाब में अंतर होता है, विद्युत दाब सभी स्थानों पर समान होता है, अब विद्युत दाब का कोई महत्व नहीं होता। आप लोग बताइए जल्दी से कौन सा सही है। आपके पास मात्र तीस सेकंड है, तीस सेकंड है, जल्दी से आंसर करिए आप लोग, फटाफट आंसर करो, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आंसर करो। प्रिया ठाकुर का चवालीस का डी, पैतालीस, अब छियालीस का पूछ रहे हैं, छियालीस का आंसर करिए आप लोग। <coughs> छियालीस का आंसर करिए आप लोग। ठीक है, छियालीस, समय आपका समाप्त हुआ। नीलेश यादव ए कह रहे हैं छियालीस का, छियालीस का जबकि बी सही होना चाहिए। जब अंतर होगा तभी तो करंट जाएगा। देखो मान लो कि ये कोई चालक है, ये चालक हो गया, यहाँ विद्युत दाब ज्यादा हो और यहाँ विद्युत दाब कम हो तो ज्यादा से कम की ओर जाएगा। और जब कोई अंतर ही नहीं होगा, मान लो यहाँ भी पाँच है और यहाँ भी पाँच है, तब किधर जाएगा? कहीं नहीं जाएगा। और यहाँ सात है और यहाँ तीन है, तब इधर सभी लोग भाग के जाएंगे, विद्युत धारा तभी गमन करेगा। तो छियालीस का बी नंबर सही होना चाहिए, विद्युत दाब का अंतर होना चाहिए, अंतर होना चाहिए, ठीक है ना। तो अंतर होगा तभी जाएगा। तो ए नहीं सही है, इसमें बी सही है, आप लोग देखिएगा। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, सैतालीस नंबर क्वेश्चन। <coughs> हाँ, जिसका गलत है डिलीट कर दो कमेंट, यही काम है तुम लोगों का। सैतालीस नंबर कह रहा है अगर क्यू आवेश, यानी जो क्यू है वो आवेश बता रहा है, विभवांतर बी बता रहा है, बी से प्रवाहित हो तो किया गया कार्य होगा, क्या होगा? यानी बी आवेश है और ये तो डब्लू बराबर क्या होता है, बी बाई क्यू होता है कि क्यू बाई बी होता है कि बी क्यू होता है कि बी माइनस क्यू होता है, क्या होता है इसका आंसर बताओ। सैतालीस नंबर का, सैतालीस का क्या होगा, जल्दी से आप लोग आंसर बताइए। सैतालीस का, सैतालीस का आंसर बताइए आप लोग जल्दी से। सैतालीस का आंसर बताओ, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी। सैतालीस का आंसर बताइए। किया गया कार्य, बहुत सही, समय आपका समाप्त हो गया। सैतालीस का ए आप लोगों के लिए छोड़ दें, बताइए, आप लोगों के लिए छोड़ दें, बताएंगे आंसर। चलो एक होमवर्क ले लो तुम लोग, ये तुम्हारे लिए होमवर्क हो गया, आगे हम बढ़ रहे हैं, बताएंगे भी नहीं। चलो आगे चलते हैं, अड़तालीस नंबर पे आइए। सेल बाहरी परिपथ में जिस प्लेट से धारा भेजती है उसे सेल को कहते हैं, धन ध्रुव कहते हैं, ऋण ध्रुव कहते हैं, दोनों कहते हैं, इनमें से कोई नहीं। कौन सा सही है? अड़तालीस का आंसर करिए। जहां से यानी जिस प्लेट से भेजती है, बाहरी सेल बाहरी परिपथ में जिस प्लेट से धारा भेजती है, धारा किधर से किधर जाता है? आपको बताया गया था कि जो विद्युत धारा होती है बैटरी के किधर से किधर चलती है, धन से ऋण की ओर चलती है कि ऋण से धन की ओर चलती है कि दोनों ओर से चल लेती है, ये आपको बताया गया है और आप मुझे बताएँगे, नहीं तो अगर नहीं बताओगे तो कल पिटाई होगी, एक चीज समझ लेना। जल्दी बताओ आप लोग। <coughs> सी कह रहे हैं नीतीश यादव हैं, नीलेश हम कह रहे थे, नीतीश यादव हैं यानी नीतीश होंगे। दया शंकर हैं, 48 का बी कह रहे हैं। आकांक्षा भी पता नहीं कौन सी दुनिया में है, 48 का बी कह रही हैं, जबकि आपको बताया गया था कि बैटरी के धनात्मक टर्मिनल से ऋणात्मक टर्मिनल की ओर। संध्या भी गलत बता रही हैं, धन से ऋण की ओर जाता है विद्युत धारा, ठीक है ना, याद रखिएगा। तो धन ध्रुव से किधर से जाएगा, धन ध्रुव से, ए सही है। चलिए उनचास नंबर सवाल पे चलते हैं। उनचास नंबर पे पहुँच चुके हैं हम लोग और आप लोग आंसर सही नहीं दे पा रहे हैं। किसी चालक का प्रतिरोध निर्भर करता है, यानी कोई चालक है, ये चालक है, इसके अंदर प्रतिरोध ज्यादा होगा कम होगा, वो कौन डिपेंड करेगा, किसके ऊपर डिपेंड करेगा? चालक तार की लंबाई पर करेगा कि चालक के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर करेगा कि चालक की प्रकृति पर करेगा कि उपयुक्त में सभी पर? इसका आंसर बताओ आप लोग जल्दी से, किस पर करेगा? डी, नीतीश यादव कह रहे हैं डी। चलिए और कौन है, जो लोग भी हैं आंसर करें। आप लोग सबको शेयर करो, बहुत कम समय बचा है पढ़ने के लिए, <clears throat> बोर्ड की तैयारी के लिए। आप सब लोग आइए, बढ़िया से पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आकांक्षा ने सी बोला है, नीतीश ने डी बोला है, और कोई है तो वो भी बोल दे, है तो बहुत लोग लेकिन बोलने वाले में और कोई है तो बोल दे। जल्दी जल्दी आंसर करो। डी, चलिए जल्दी जल्दी बताइए आप लोग। दया शंकर उनचास का सी, प्रिया ठाकुर डी, संध्या साहनी डी। चलिए बताइए जल्दी जल्दी बताइए आप लोग। <clears throat> बहुत सही, जिन लोगों ने आंसर किया है डी सही है, एक डी वाले एकदम सही है, क्योंकि चालक की लंबाई बढ़ेगी तो प्रतिरोध भी बढ़ेगा, चालक का अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल बढ़ेगा तो आ, प्रतिरोध कम होगा, इस पर भी निर्भर करता है, चालक की प्रकृति पर भी क्या करता है, निर्भर करता है। तो ये चीज हो गया, डी वाले बिल्कुल सही हैं। आगे चलते हैं पचास नंबर क्वेश्चन की ओर। पचास नंबर क्या कह रहा है, किसी अस्थाई विद्युत धारा, किसी अस्थाई विद्युत धारा द्वारा समय आई में उत्पन्न ऊष्मा की मात्रा क्या है यदि ऊष्मा एच से दर्शाया गया? तो एच वाला फार्मूला आपको बताना है, हीट वाला, ऊष्मा वाला। एच बराबर क्या होता है? बीटी होता है कि एच बराबर बी आई टी होता है कि एच बराबर बी आई बटा टी होता है कि एच बराबर बी टी बटा आई होता है? कौन सा सही है? मात्र तीस सेकंड है आपके पास, जल्दी से आंसर करिए आप लोग। मात्र तीस सेकंड है आपके पास, जल्दी से आंसर करके बताओ, जल्दी से करो, <clears throat> जल्दी से आंसर करो, आंसर करो, आंसर आंसर जल्दी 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 जल्दी, जितना जल्दी हो सके, जितना जल्दी हो सके आंसर करो। समय आपका समाप्त हुआ। आप सब लोग डेली आइए पढ़ने। पचास का बी सही है, बहुत सही। पचास का बी सही है। पचास का कौन सा सही है? बी। बी नीतीश ने दिया था। तो आज का क्वेश्चन खत्म हुआ, आज पचास क्वेश्चन ही था, फिलहाल आपका खत्म हो चुका है। तो आप लोग डेली शाम को आइए और पढ़िए, अपने दोस्तों को ले आइए, शेयर भी करिए, कमेंट भी करिए, चुपके से बैठा मत रहिए, ठीक है। तो आज हम यहीं तक देखेंगे, कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए और मस्त रहिए।